बिहार लोक सेवा आयोग यानी बीपीएससी ने 15 सितंबर 2023 को एक पब्लिक नोटिस जारी करते हुए ऐसे अभ्यर्थी जो कि प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती में गलत या फिर ब्लर डॉक्यूमेंट को अपलोड कर दिए थे, उनको संशोधन का एक और मौका दिया है अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के लिए 21 से लेकर के 25 सितंबर 2023 के बीच में। किस प्रकार से आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और डॉक्यूमेंट अपलोड करने को लेकर के आपके मन में जो भी डाउट्स हैं, जैसे कि मान लीजिए किसी डीएलएड के अभ्यर्थी का उत्तर प्रदेश का, जो कि उस समय उनके पास ओरिजिनल मार्कशीट और सर्टिफिकेट नहीं था और उन्होंने इंटरनेट वाला अपलोड कर दिया, अब उनको डाइट से या फिर कॉलेज से ओरिजिनल मार्कशीट या फिर सर्टिफिकेट मिल चुका है, तो क्या उनको भी अपलोड करना है। इसके अलावा जिनका अपठनीय है, क्योंकि 100 के बी में अगर आप देखेंगे तो सबका वो लगभग ब्लर हो चुका था, बिल्कुल पढ़ने लायक नहीं था, तो क्या उन सबको फिर से अपलोड करना है। इसके अलावा जो यहाँ पर आप पब्लिक नोटिस में देखेंगे तो ये साफ शब्दों में मेंशन किया गया है कि अपलोड किए जाने वाले दस्तावेज की छाया प्रति राजपत्रित पदाधिकारी द्वारा हस्ताक्षरित होना आवश्यक है। साथ ही अपलोड करते समय राजपत्रित पदाधिकारी का नाम, पदनाम और प्रतिस्थापन पदस्थापन का स्थान एवं संपर्क संख्या पोर्टल पर अंकित करना सुनिश्चित करेंगे। यानी कि जहां से भी आप टेस्ट करा रहे हैं उस ऑफिसर का, उस गजेटेड ऑफिसर का आपको मोबाइल नंबर भी लेना है, वो किस डेजिग्नेशन पर है वो भी आपको पोर्टल पर लिखना होगा, और कहां पर उसकी पोस्टिंग है और उसका नाम क्या है, ये सब कुछ डिटेल आपको देना होगा। तो यहाँ पर मान लीजिए कि 10-12 डॉक्यूमेंट टोटल हैं, तो उसमें से एक ही डॉक्यूमेंट अगर बच्चे का गलत हुआ है तो क्या वो सभी डॉक्यूमेंट को पुनः अपलोड करेगा जो कि सही है। इन सब के रिगार्डिंग डिटेल में बात करेंगे, अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि किस प्रकार से आपके लिए विंडो ओपन होगा और क्या-क्या चीज़ें वहां पर दिखेंगी। बीपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जब आप जा करके अपने लॉगिन आईडी और पासवर्ड से लॉगिन हो जाएंगे तो कुछ इस प्रकार से आपको डैशबोर्ड दिखेगा। यहाँ पर देखिए अपलोड अपडेट डॉक्यूमेंट का एक लिंक दिया गया है। देखिए एरो से मैं दिखा रहा हूँ, अपडेट डॉक्यूमेंट का एक लिंक दिया गया है, इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद से आपके स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार से विंडो ओपन हो जाएगा, जिसमें जितने भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने थे वो सब कुछ पुनः अपलोड करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा। टोटल 11 यहाँ पर आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट की लिस्ट है। अब ऐसा नहीं है कि आपको सभी करना है, जो आप पर एप्लीकेबल होगा वही तो आप करेंगे। जैसे कि मान लीजिए कि आप अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं तो उस कंडीशन में आपको डोमिसाइल भी अपलोड नहीं करना है, इसके अलावा जो कास्ट सर्टिफिकेट होता है, होता है वो भी अपलोड नहीं करना है। ये सब कुछ बिहार के निवासी के लिए, ठीक है। तो जो आप पर एप्लीकेबल होगा वही आप केवल कर ही पाएंगे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए कि डिटेल के बगल में नेम ऑफ अटेस्टिंग ऑफिसर के बारे में लिखा गया, यानी जिस भी गजेटेड ऑफिसर से आप अटेस्ट करवा रहे हैं उसका नाम आपको यहाँ पर लिखना है। Designation with place of posting, उनका क्या डेजिग्नेशन है, वो किस पोस्ट पर है वो और कहाँ पर उनकी पोस्टिंग है वो भी आपको मेंशन करना होगा। इसके अलावा इंटर कॉन्टैक्ट नंबर, उनका मोबाइल नंबर भी आपको यहाँ पर देना होगा और तब जाकर के आप अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे। अब आते हैं आपके एक एक करके डाउट पर। पहला अभ्यर्थियों का ये प्रश्न आ रहा है कि जिनका दस ग्यारह डॉक्यूमेंट जितने भी होंगे, जितने पर भी जो, जो भी आप पर एप्लीकेबल होगा, उसमें से केवल एक ही डॉक्यूमेंट अगर गलत हुआ है तो क्या हम लोग सभी को करवाएंगे? देखिए यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट आपका गलत हुआ है सिर्फ आप उसे ही केवल यहाँ पर करेक्ट करेंगे, ठीक है, क्योंकि आयोग ने पब्लिक नोटिस में यह कहा है कि आपका त्रुटि जो हुआ है डॉक्यूमेंट और जो ब्लर है उसको आपको करेक्ट करना है। उसमें उन्होंने ये नहीं कहा कि सारे डॉक्यूमेंट आपको पुनः अपलोड करने हैं, जो त्रुटि है और जो ब्लर है उसको आपको करना है। यानी कि 10-11 डॉक्यूमेंट में से अगर आपका केवल एक ही डॉक्यूमेंट गलत हो गया तो ऐसा थोड़ी है कि आप 10-11 डॉक्यूमेंट पुनः अटेस्ट कराएंगे और पुनः सबको अपलोड करेंगे, नहीं, वो डॉक्यूमेंट आपको पुनः अपलोड करना है जो कि आपने एक तरीके से आ, गलत हुआ था या फिर जो ब्लर है, सिर्फ और सिर्फ वही डॉक्यूमेंट आप पुनः अपलोड कर सकते हैं। दूसरा अभ्यर्थियों का ये प्रश्न आ रहा है कि जो अटेस्ट करवाना है क्या वो अटेस्ट की कॉपी का इमेज अपलोड करना है या फिर ओरिजिनल अपलोड करना है और यहाँ पर अटेस्टिंग अथॉरिटी के बारे में बातें मेंशन करनी है। तो देखिए ये आयोग ने अपने पब्लिक नोटिस में क्लियर नहीं की है कि आप कौन सा अपलोड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे बेहतरीन ये है कि जब आपसे सभी अटेस्ट का डिटेल मांगा जा रहा है तो जिस भी कॉपी पर, फोटोकॉपी पर आप अटेस्ट करवा रहे हैं उस अटेस्ट वाले का आप इमेज अपलोड कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपसे अटेस्टिंग अथॉरिटी का ऑफिसर नेम भी पूछा जा रहा है, उसका डेजिग्नेशन भी पूछा जा रहा है, उसका कहाँ पर पोस्टिंग है ये भी पूछा जा रहा है, उसका कॉन्टैक्ट नंबर भी पूछा जा रहा है। तो अगर आप जिस पेज पर अटेस्ट करवाए हैं, मतलब कि जिस जिस भी सर्टिफिकेट के फोटोकॉपी पर अटेस्ट करवाए हैं, अगर उसी को आप पीडीएफ बना करके अपलोड करेंगे तो ये ज़्यादा बेहतर माना जाएगा और प्रूफ रहेगा कि हाँ हमने अटेस्ट करवाया था वही वाला हम अपलोड कर रहे हैं। हालांकि ये सभी चीज़ें आपको पुनः लेकर के जानी ही होगी काउंसलिंग के दौरान, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें विशेष तौर पर ध्यान रख लीजिएगा कि जो आप अटेस्ट करवा रहे हैं उसी को अपलोड करिएगा, क्योंकि आपसे अटेस्ट करने पर इतना ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, यानी कि अपलोड वहीं करना होगा। अब आते हैं आपके तीसरे प्रश्न पर कि सौ के बी में साइज के वजह से हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो ब्लर हो चुका है, आप अपलोड करने के बाद बिल्कुल पठनीय नहीं है, तो उस कंडीशन में क्या हमें पूरा करना होगा? आप ध्यान दीजिएगा, हड़बड़ी में कोई भी गलती मत करिएगा। जो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए आपको मौका दिया गया है पुनः, वो भी सौ के बी रखा गया है। आप खुद सोचिए, जब पहले आपने सौ के बी में अपलोड कर दिया था तो वो ब्लर हो गया, अब जब पुनः ही सौ के बी में करना है तो क्या वो बिल्कुल स्पष्ट होगा? जाहिर सी बात है वो भी तो ब्लर होगा ना, क्योंकि साइज तो उतना ही रखा गया है। यहाँ पर आयोग को यह चाहिए था कि अगर आपको क्लियर फोटो चाहिए तो आप सौ के बीच साइज को बढ़ाइए। आप खुद देखिए ना कि आज के डेट में आप किसी भी मोबाइल से कैमरा देखेंगे तो वो कोई भी नॉर्मल सा भी फ़ोन है तो वो इमेज एमबी में चला जाता है, और जब आप उसको रीसाइज करेंगे सौ के बी तक लाएंगे तो वो ब्लर होगा ही होगा, ये नेचुरल चीज़ है। और इस बार जो आपको अपलोड करने का मौका दिया गया वो भी केवल सौ के बी में दिया गया है। तो इन सब झंझट में आप पड़ेंगे तो कुछ फायदा होगा नहीं, उल्टा आप परेशान होंगे। क्योंकि आप ध्यान दीजिए कि अगर आप सभी डॉक्यूमेंट, जाहिर सी बात है अगर सौ के बी करेंगे तो सभी डॉक्यूमेंट आपको ब्लर लग रहे होंगे, ये प्रॉब्लम सबके साथ है। अगर आप पुनः भी करेंगे तो सब सब डॉक्यूमेंट को ले जाकर के अटेस्ट करवाना होगा, वो पुनः झंझट करना होगा, पुनः ये सब चीज़ें करनी होंगी, और सौ के बी में फिर से अपलोड करना है तो फिर तो आपका ब्लर हो जाएगा ना, कोई नया चीज़ थोड़ी हुआ, वही चीज़ तो हुआ ना, अपठनीय फिर भी रहेगा।
तो आयोग ने यहाँ पर ये गलती ये की है कि आप अगर ब्लर वाले को मौका दे रहे हैं तो एटलीस्ट साइज तो बढ़ाइए। सौ के भी पहले भी दिए थे, सौ के भी अब भी दे रहे हैं, तो क्या फायदा होगा, फिर भी तो ब्लर रह जाएगा। तो ब्लर वाले जो भी अभ्यर्थी हैं ये सब कुछ सोच समझ करके करिएगा कि सौ के बी में ही फिर करना है तो फिर आपका ब्लर ही होगा। ब्लर वाले ऐसे अभ्यर्थी जो कि मान लीजिए कि उनका साइज सौ के बी अलाउड था, लेकिन उन्होंने पाँच के बी कर दिया, दो के बी कर दिया, तीन के बी कर दिया, इतना कम कर दिया कि बिल्कुल दिख ही नहीं रहा है, उस कंडीशन में आपको कर लेना चाहिए। लेकिन अगर आपका साइज सौ के बी के आसपास था, मतलब कि पचास से लेकर के और सौ के बी के बीच में था, तब आपको कोई खास फायदा नहीं होगा पुनः ये सब करने में, क्योंकि सौ के बी मैक्सिमम साइज है तो उस कंडीशन में फिर से आपका वो ब्लर होगा ही होगा, चाहे कुछ भी आप कर लीजिए, सौ के बी मैक्सिमम जब साइज है तो फिर से वो ब्लर हो जाएगा। इस वजह से इन सभी बातों पर आप विशेष तौर पर ध्यान दे लीजिएगा कि कुछ खास फायदा नहीं होगा ब्लर वाले अभ्यर्थियों को पुनः ये सभी झंझट में पड़ने से। इसके अलावा बहुत सारे अभ्यर्थियों का ये कमेंट के माध्यम से प्रश्न आ रहा है जो कि उत्तर प्रदेश से संबंधित है। मान लीजिए कि उन समय जब वो आवेदन कर रहे थे उनके पास ना तो ओरिजिनल मार्कशीट था और ना ही ओरिजिनल सर्टिफिकेट था। अब उनके पास ओरिजिनल मार्कशीट और सर्टिफिकेट मिल चुका है कॉलेज के माध्यम से या फिर डाइट के माध्यम से, तो ऐसे अभ्यर्थी का प्रश्न आ रहा है कि क्या उन्हें दोबारा ये सभी चीज़ें अपलोड करनी चाहिए। देखिए, आप पब्लिक नोटिस को ध्यान से पढ़ेंगे तो उसमें वो बातें मेंशन की गई हैं कि अगर आपका डॉक्यूमेंट गलत अपलोड हुआ है या फिर ब्लर हुआ है तो भी तो ही आपको ये सभी चीज़ें करनी है। अब जो आपने इंटरनेट से प्राप्त रिजल्ट को अपलोड किया था तो वो गलत तो है नहीं, वो आप ही का था। चूंकि आपके पास उस समय ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं थे, इस वजह से मजबूरी में आपने वो इंटरनेट से प्राप्त जो रिजल्ट है वो अपलोड किया था। अब जब आपकी काउंसलिंग होगी तो वो सभी चीज़ें आप उनको एक्सप्लेन कर सकते हैं कि उस समय हमारे पास ओरिजिनल नहीं था, ओरिजिनल तो हमें अब मिला है ना। और ये भी तो संभावना हो सकती थी ना कि आप जब ये करेक्शन करने का मौका दिया जा रहा है, अपलोड करने का मौका दिया जा रहा है, तो हो सकता है, हो सकता है कि आपको ना मिला हो। ऐसे बहुत सारे अभी भी अभ्यर्थी हैं जिनको नहीं मिला है, तो जाहिर सी बात है वो चीज़ें उन पर भी अप्लाई होंगी जब वो काउंसलिंग प्रक्रिया में शामिल होंगे कि हमारे पास नहीं है, हमारे पास मिला ही नहीं है। तो उस कंडीशन में आप विशेष तौर पर ध्यान दीजिए कि केवल ये अपडेट करने का मौका उन अभ्यर्थियों को मिला है जिनकी गलती हुई थी अपडेट करने में, अपलोड करने में, यानी कि गलत डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिया था, त्रुटि वाला, गलत वाला अपलोड किया था या फिर ब्लर हुआ था, उनको मौका दिया गया है, ना कि आप बाउंड नहीं हैं ये करने के लिए। आप स्वतंत्र हैं, आप कर भी सकते हैं और आप नहीं भी करेंगे तो आपका कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से खुद डिसीजन लीजिएगा कि आपको करना क्या है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर साफ शब्दों में पब्लिक नोटिस में मेंशन किया गया है कि त्रुटि जिनकी हुई है और जिनका ब्लर हुआ है उनको ये सभी काम करना है। अब इंटरनेट वाला रिजल्ट आप ही का तो था तो वो त्रुटि तो माना नहीं जाएगा, उस समय आपके पास चूंकि था नहीं तो आपने वो वाला अपलोड कर दिया।
तो उस कंडीशन में आपका त्रुटि नहीं माना जाएगा। अब ये नोटिस केवल त्रुटि और ब्लर वाले के लिए था, तो आप अपने हिसाब से सोच लीजिएगा कि आपको करना क्या है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर आपके बारे में कुछ स्पष्ट नहीं कहा गया है कि जिनका, देखिए, जिनका डॉक्यूमेंट अपलोड करने का पहले आयोग ने मौका दिया था वो सिर्फ अपियरिंग वालों को मौका दिया था, यानी सीटेट और जो बीएड या फिर डीएलएड अपियरिंग में अप्लाई किए थे जिनके पास उस समय डॉक्यूमेंट नहीं था और अब उनका रिजल्ट आ गया है तो उनको अपलोड करने का मौका दिया गया था बाद में जाकर के। लेकिन ये वाला जो मौका है ये केवल त्रुटि के लिए दिया गया है, एरर के लिए दिया गया है, अगर आपके डॉक्यूमेंट में कुछ गलती हो गया है उसके लिए दिया गया है और जो ब्लर हुआ है उसके लिए दिया गया है, ना कि आपको डॉक्यूमेंट अगर बाद में आया तो अपडेट करना, इसके बारे में नहीं कहा गया है। तो आप अपने स्तर पर सोच जरूर लीजिएगा, उसके बाद ही ये सभी चीजें करिएगा, ठीक है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।